और क्या मंगल पर जीवन की शुरुआत हो सकती है? दोस्तों, अंतरिक्ष में केवल पृथ्वी पर ही जीवन है, ये तो हम सभी जानते हैं, लेकिन बीते कई सालों में वैज्ञानिक और ख़ासकर एलोन मस्क द्वारा किए गए प्रयासों और रिसर्चों में ये पता लगा है कि Mars पर भी जीवन संभव है। लेकिन क्या Mars पर जीवन पृथ्वी जैसा सरल और सुखद होगा या उससे अलग होगा? और क्या सच में Mars पर पहले से जीवन मौजूद है? तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इसी टॉपिक पर कि आखिर कैसे बनेगा Mars पृथ्वी की ही तरह एक हैप्पीएस्ट planet. तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल the illogical Land को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में बने बेल आइकन बटन को जरूर दबाएं ताकि हमारे चैनल की नई अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचे। दोस्तों, आजकल आए दिन एलन मस्क से जुड़े एक के बाद एक Mars के किस्से सुनने को मिलते हैं, जिनमें वे दावा करते हैं कि अगले कुछ सालों में वे Mars पर इंसानी बस्ती बसा देंगे और पृथ्वी की तरह Mars को भी इंसानों के रहने लायक हो जाएगा। लेकिन अब सवाल ये आता है कि आखिर Mars ही क्यों? क्योंकि अंतरिक्ष में और भी planet हैं, उन पर क्यों नहीं? क्यों आखिर अन्य space एजेंसीज और खासकर एलोन मस्क Mars को ही क्यों इंसानी अड्डा बनाना चाहते हैं? तो दोस्तों, आपको बता दें कि अंतरिक्ष में जो अन्य ग्रह मौजूद हैं वो तो या पृथ्वी के काफ़ी नज़दीक, जिस पर हम लाइफ इमेजिन भी नहीं कर सकते हैं, और कुछ ग्रह सूर्य से काफ़ी दूर हैं जिस पर हम लाइफ इमेजिन तो कर सकते हैं पर वहाँ सर्वाइव नहीं कर सकते हैं। और भी जो अन्य ग्रह हैं वो गैसियस जॉइंट्स हैं, क्योंकि ये सतहहीन हैं और गैस से भरे हैं। अब चूंकि हमारी पृथ्वी और Mars सूर्य से ना तो दूर हैं और ना ही पास, इसलिए यहाँ जीवन की कल्पना कर भी सकते हैं। क्योंकि क्या Mars पर जीवन पृथ्वी जैसा ही सुखद और सरल होगा? तो जी नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, क्योंकि Mars का एटमॉस्फेरिक प्रेशर पृथ्वी के एटमॉस्फेरिक प्रेशर का 0.6% है। और अगर बात करें Mars के एटमॉस्फेरिक की, तो Mars पर पृथ्वी की अपेक्षा ऑक्सीजन लेवल 0.1% है और इसी कारण Mars पर पानी भी गैस के रूप में उड़ जाएगा। हालांकि Mars पर एक रिसर्च में पानी फ्रोजन फॉर्म में पाया गया था, लेकिन ये एक धोखा था, क्योंकि शायद ही वो पानी था, और अगर पानी था भी तो वह किस फॉर्म में था इसका अब तक पता नहीं चल पाया है, क्योंकि ऑक्सीजन लेवल कम होने के कारण पानी का फ्रोजन फॉर्म में परिवर्तित हो नहीं सकता था। अब बात करें मानव जीवन की, तो Mars के एटमॉस्फेयर में बिना space सूट के कोई भी इंसान चुटकी में गुब्बारे की तरह फट जाएगा। यही नहीं, Mars पर पृथ्वी की तरह ना ही तो मैग्नेटिक फील्ड है और ना ही ओजोन परत, जिसके कारण कि सूर्य की निकलने वाली हानिकारक रेडिएशंस और किरणें को सीधा Mars एंटर करेगी, जो कि हमारे लिए बहुत हानिकारक है। और मैग्नेटिक फील्ड न होने के कारण अंतरिक्ष से आने वाले किरणें भी जीवन के लिए एक काफ़ी बड़ा चैलेंज है। इसके अलावा पृथ्वी की अपेक्षा Mars पर ग्रेविटी तीन गुना कम है। अब इन सब समस्याओं को लेकर Mars पर जीवन की कल्पना करना तो नामुमकिन है, लेकिन अगर समस्या है तो उसका समाधान भी है। और अगर बात करें ग्रेविटी और मैग्नेटिक फील्ड की, तो Mars पर पृथ्वी जैसी ग्रेविटी और मैग्नेटिक फील्ड के लिए हमें बड़े-बड़े इलेक्ट्रोमैग्नेट की साइकिल यानी चेन चाहिए होगी, जो कि Mars के चारों ओर घूमते रहेंगे और उनकी ऊर्जा और गति से ही Mars पर पृथ्वी की तरह ग्रेविटेशनल फोर्स क्रिएट होगा। इसके अलावा इलेक्ट्रोमैग्नेट से जो फील्ड क्रिएट होगा वो Mars को अंतरिक्ष की हार्मफुल किरणों से प्रोटेक्ट करेगा। और अगर हम बात करें Mars के एटमॉस्फेरिक प्रॉब्लम की, तो जैसा कि हमें पता है कि Mars का एटमॉस्फेयर काफ़ी हल्का है, जिसकी वजह से उसमें कार्बन डाइऑक्साइड भरा है और ऑक्सीजन लेवल ज़ीरो है। इसलिए हमें Mars पर कुछ ऐसा करना होगा कि Mars का एटमॉस्फेयर पृथ्वी की तरह ठीक हो जाए। अब अगर हम पृथ्वी से ऑक्सीजन और नाइट्रोजन जैसी गैसों को Mars तक ले जाते हैं तो ये काफ़ी कॉस्टली होगा और काफ़ी मुश्किल भी। हमारे वैज्ञानिकों ने ये ज्ञान लगाया कि वे Mars पर अंतरिक्ष में मौजूद कॉमेटस, जिनमें नाइट्रोजन, बर्फ और कार्बन डाइऑक्साइड से भरे होते हैं, उन्हें अपने रास्ते से विचलित कर Mars की ओर Land करवाएंगे। लेकिन सिर्फ एक, दो, तीन या चार कॉमेटस नहीं, बल्कि करोड़ों की संख्या में मौजूद कॉमेटस को Mars पर Land करवाना होगा, क्योंकि एक कॉमेटस केवल पाँच प्रतिशत ही नाइट्रोजन मौजूद होता है और जब ये कॉमेटस Mars पर Land करेंगे तो ये Mars पर तेज़ी से बूम होंगे, जिसकी वजह वहाँ का एटमॉस्फेयर लगभग पृथ्वी की तरह होने लगेगा। अब चूंकि पृथ्वी की तरह Mars का एटमॉस्फेयर रहेगा तो Mars पर पानी लिक्विड फॉर्म में होने लगेगा, जिसके लिए हमें Mars पर मौजूद पानी को पृथ्वी के समुद्र, नदी, तालाब के जैसे एकत्रित करना होगा, जिससे कि पानी सूरज की गर्मी से भाप में तब्दील होने लगेगा। और ये जाहिर सी बात है कि पानी भाप में बदलेगा तो Mars पर बारिश भी होगी। अब चूंकि बारिश होगी तो ये गड्ढे और भी गहरे और लंबे होंगे, जिसकी वजह इनमें और अधिक पानी एकत्रित होगा, जो कि हमारे लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। और अब बात आती है ऑक्सीजन की, तो ये वैज्ञानिकों के लिए बाएं हाथ का काम है। और हमारे पिछले वीडियो में आपने देखा होगा कि किस तरह से पृथ्वी पर जीवन एक छोटे से बीन एल्गाई से उत्पन्न हुआ था। सेम प्रोसेस वैज्ञानिक Mars पर करेंगे, जिससे कि वहाँ भी पृथ्वी की तरह भरपूर मात्रा में ऑक्सीजन मौजूद हो जाएगा और इस तरह से Mars भी पृथ्वी की तरह इंसानों के तबाह करने लायक तैयार हो जाएगा। और हमारे वैज्ञानिक इन उपायों को अभी तक इतना सहज इसलिए माने रहे हैं क्योंकि अभी तक Mars पर मानव जीवन के फ्यूचर का कोई और उपाय नहीं मिला है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करिएगा और हमें कमेंट में अपनी राय जरूर बताइएगा। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद।